Prabhat Khabar.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।
लोक भविष्य निधि और राष्ट्रीय बचत प्रमाण पत्र जैसी छोटी बचत योजनाओं की ब्याज दरों को घटाने का फैसला लेने के एक दिन बाद ही मोदी सरकार ने यूटर्न ले लिया है। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने ये जानकारी दी है कि छोटी बचत योजनाओं पर ब्याज दर में कटौती का आदेश वापस ले लिया गया है। ये जानकारी उन्होंने Social Media पर दी, जिसके बाद कांग्रेस हमलावर हो गई है। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने वित्त मंत्री के ट्वीट को रिट्वीट करते हुए लिखा कि क्या निर्मला सीतारमण ने केंद्र सरकार के इस निर्णय को लेने के पहले समीक्षा की या कुछ सोचा, या फिर ये चुनाव के कारण मोदी सरकार ने अपना ये फैसला बदल दिया है। उन्होंने तंज कसते हुए कहा कि एक बार चुनाव जाने दीजिए, भाजपा अपना अनर्थशास्त्र फिर से लागू करेगी। इसके पहले गुरुवार की सुबह ही प्रमुख विपक्षी दल कांग्रेस के वरिष्ठ नेता दिग्विजय सिंह ने ट्वीट कर सरकार के फैसले की आलोचना की। उन्होंने वित्त मंत्री को संबोधित करते हुए अपने ट्वीट में लिखा, निर्मला जी, ये भी हमें बता दें कि किसकी ओवरसाइट से ये आदेश निकले और ऐसे समय में जब भाजपा लोगों को लुभाने के लिए हर संभव प्रयास कर रही है, ये आदेश कैसे निकल गया। गौरतलब है कि छोटी बचत योजनाओं में निवेश करने वाले लोगों को झटका देते हुए सरकार ने बुधवार को लोक भविष्य निधि यानी PPF और NSC यानी राष्ट्रीय बचत प्रमाण पत्र समेत लघु बचत योजनाओं पर ब्याज दरों में 1.1% तक की कटौती की थी। ये कटौती 1 अप्रैल से शुरू 2021-22 की पहली तिमाही के लिए की गई थी। वित्त मंत्रालय की अधिसूचना की माने तो PPF पर ब्याज 0.7% कम कर 6.4% जबकि NSC पर 0.9% कम कर 5.9% कर दी गई थी। बता दें कि लघु बचत योजनाओं पर ब्याज तिमाही आधार पर अधिसूचित की जाती है। ब्याज में सर्वाधिक 1.1% की कटौती एक साल की मियादी जमा राशि पर की गई थी। इस पर ब्याज 5.5% से कम करके 4.4% करने का फैसला किया गया था।
Prabhat Khabar.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।